दोस्तन स्वागत है एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल दिबेस्ट वन होरर पॉड्कास्ट के एक नई एपिसोड में मेरा नाम है विरेन और आज के इस एपिसोड में मैं सुनाने वाला हूँ ट्रक ड्रैवर्स के साथ घटी कुछ डरावनी घटनाएं तो कहानी को 2007 की है मैं एक मिनी ट्रक लेकर दिली से रामनगर जा रहा था जून का महीना था रात के वक्त भी बड़ी गर्मी हो रही थी इसलिए मैंने अपनी गाड़ी के दोनों तरफ की खिडिकियों के काच नीचे किये हुए थे सड़क के दोनों तरफ जंगल था रात का एक बज रह था सड़क सुनसान थी उसमें मेरे अलावा दूसरी कोई गाड़ी नहीं थी मैं काफी देर से गाड़ी चला रहा था और गाड़ी चलाते चलाते अब मुझे नीद सी आ रही थी पर मुझे कैसे भी करके सुबह 4 बजे तक रामनगर पहुचना ही था जब मेरी गाड़ी बी बीच जंगल में अपनी गाड़ी रोकी और गाड़ी से नीचे उतर कर मैं सड़क के किनारे हलका होने लगा तब ही मुझे जंगल के अंदर से बहुत तेज एक औरत की चीख सुनाई दी वो मदद के लिए चिला रही थी वो चीख मुझसे ज्यादा दूर नहीं थी इसलिए मै मैंने उसकी मदद करने की ठानी और मैं उसकी आवास कहां पीछा करते हुए जंगल के अंदर घुसा मैंने उस औरत को आवास दी और कहा कि वो आवास करते रहे ताकि मैं पता लगा सकूं कि वो कहां पर है मेरे कहे अनुसार वो औरत आवास करती रही और चीखती रही मैं उ मैं जंगल के काफी अंदर आ चुका था, मगर मुझे वो औरत कहीं दिखाए नहीं दी अब इस पॉइंट आफ टाइम पर मुझे थोड़ा शक होने लगा कि यहां कुछ तो गड़बढ है मैंने उस औरत को आवाज दी और कहा कि वो अपनी लोकेशन बताए बदले मैं वो औरत फिर से चीखी और वो आवाज अभी मुझे से उतना ही दूर थी जितना शुरुआत में थी, तब मैंने वापस जाने का फैसला किया और तुरंथ अपने ट्रक की तरफ भागने लगा मगर जब मैं अपने ट्रक की तरफ भाग रहा था तब मुझे मेरे पीछे से भी किसी के भागने की आवाज आ रही थी मैंने पलट कर पीछे देखा तो मुझे कोई दिखाई नहीं दिया लेकिन जब मैं वापस भागने लगा, तो मुझे फिर से लगने लगा कि मेरे पीछे कोई है, बस उसके बाद मैं बिना पीछे मुड़े भागता रहा, और जब मैं अपने ट्रक के पास पहुँचा, मैं तुरंत अपने ट्रक में चढ़ा, तब मैंने ट्रक की हेडलाइट की रोश्णी में जंगल की तरफ देखा, मैंने देखा एक अधेड उम्र की औरत, जंगल में एक पेड का सहारा लेकर खड़ी थी, उसके बाल उलजे हुए और गंदे थे, चहरे में चोट खरोंचों के निशान थे, शरीर में फटे हुए मेले कुछले कपड़े थे, उसके हा जो मैंने पहले सुनी थी, बस इससे पहले की वो भागते हुए मेरे ट्रक की तरफ आती, मैंने पूरी रफतार से अपने ट्रक को वहां से भगा लिया, मैंने बैक व्यू मीरर में पीछे देखा, वो औरत अभी भी सड़क के किनारे खड़ी थी, उसके बाद वो बिजली की चुडैल थी, वो मुझे अपने पीछे उस जंगल के अंदर बुला कर, मेरे साथ कुछ तो भयानक करने वाली थी, उसके हाथ का वो चाकू और उसमें लगे खून को याद करके, आज भी मेरे रोंग्टे खड़े हो जाते हैं। मेरे साथ घटा, उसके बारे मैं मैं खुद भी यकीन नहीं कर पाता, कि वो मेरे साथ सच में घटा था। पहले मैं भी भूत प्रेतों पर यकीन नहीं करता था, लेकिन अब समझ आता है कि बड़े बुजर्ग क्यों कहा करते थे, कि जब खुद पे गुजरती है, तब ही सम और जिस डरावने वाक्ये के बारे मैं मैं आपको बता रहा हूँ, वो आज से लगभग 35 साल पहले घटा था, मैं चंदिगर से हिमाचल के लिए ट्रक लोट करके निकला था, ट्रक मैं अनाच की बोरियां भरी हुई थी, वापसी मैं अगले दिन मुझे सेब लेकर आने थे मेरे साथ मेरा क्लीनर था, जो मेरे से बस दो-तीन साल ही छोटा था, मेरी उम्र भी 25-26 साल ही थी, हम दोनों का वो रात में पहला ट्रिप था, शाम होते ही हम चंदिगर से निकल गए, सब कुछ ठीक था, मगर जैसे जैसे हम हिमाचल में एंटर हुए, वैसे वैसे अंधेरा बढ़ने लगा, पहाडों के घुमावदार सडके, और तोनों तरफ घना जंगल, और सडक में सिर्फ हमारा ट्रक, उस सडक में सच में हमारे अलाव और कोई गाड़ी नहीं थी, मेरा क्लीनर तो सीट के पीछे लंबी वाली सीट में जाके सो गया, मैं काफी देर से ट्रक च चलाते-चलाते, करीब रात के बारा बजे मुझे भी नींद की जपकी आने लगी, मैंने सोचा क्यू ना सडक के किनारे ट्रक लगा के मैं भी सो जाऊ, वैसे भी हम समय से थोड़ा जल्दी चल रहे थे, तो मैंने सडक के किनारे अपना ट्रक रोका, और सीट में बैठे-ब और देखा मेरा क्लीनर ट्रक से नीचे उतर रहा था। मैंने उसे अवास दी है नंदू रुक यार मैं भी आ रहा हूँ। पानी क्यों नहीं लाया? धोएगा कैसे? मगर नंदू ने कोई जवाब नहीं दिया। मैं नंदू के करीब गया और जैसे ही मैं नंदू के कंधे पर हाथ रखने ही वाला था कि टॉर्च की रोश्नी नंदू के पैरों पर गई। बस तभी मैंने अपने हाथ पीछे खीच लि उसके दोनों पैर किसी जानवर के पैरों की तरहे बालों से ढके हुए थे। ये देख कर मैं धीमे धीमे पीछे की तरफ बढ़ने लगा। तब ही मेरी नजर उस चलावे पर गई। वो भी चलता चलता रुग गया। जैसे जैसे मैं अपने कदम पीछे बढ़ाता। वो भ भी वैसे वैसे अपने कदम पीछे लेता। मैं दाहीना पैर उठा कर पीछे रखता तो वो भी अपना दाहीना पैर उठा कर पीछे रखता। मैं जैसा करता वो वैसा ही कर रहा था। उसकी पीठ मेरी तरफ थी मगर ऐसा लग रहा था कि मानो जैसे वो मुझे ही देख रहा मैंने टॉर्च की रोशनी उसके सिर की तरफ की और जो देखा वो देखकर मेरी आँखें फटी की फटी रह गई मैंने उसके सिर पर जब टॉच की रोशनी ढाली तब मैंने देखा, उसके सिर में बालों के बीच दो बड़ी बड़ी काली आंखे मुझे ही देख रही थी बस तब ही मैंने आव देखा न ताओ मैंने हाथ में थामी हुई बोटल वहीं फें की और पूरी जान लगा के मैं वापस ट्रक की तरफ भागा वो नंदू रूपी हैवान भी उल्टे कदम मेरी तरफ भागता आ रहा था आप कल्पना करो कि एक आदमी जब रिवर्स में भागेगा तो वो कैसा लगेगा बस वैसा ही लग रहा था वो हैवान बस उसके सर के पीछे दो बड़ी बड़ी काली आँखें थी मैं जैसे तैसे गिरते पड़ते ट्रक के करीब पहुँचा और ट्रक में चढ़कर मैंने बाहर देखा बाहर अब कोई नहीं था वो हैवान ना जाने कहां गायब हो गया था तभी ट्रक की चट में कोई बड़ी ही जोर से कूदा और एक जोर की अवाज हुई उस अवाज के साथ ही पीछे सोया नंदू जाग गया हाँ ये वाला असली नंदू था नंदू हडबडा कर खड़ा उठा और बोला अरे उस्ताद ये कैसी अवाज थी गाड़ी की चट पर कौन है मैंने कहा तू खिड़की से मुंडी निकाल कर खुद क्यों नहीं देख लेता अबे भूत इनी के भूत है उपर वो हसता हुआ बोला क्या उस्ताद भूत थोड़ी ना होगा कोई बंदर बंदर होगा रुको मैं भगाता हूँ इतना कहकर नंदू खिड़की से बाहर निकला और छट पर देखने लगा तभी नंदू जोर से चीखा और फिर कांपते हुए वापस अंदर आया उसकी आखें भटी हुई थी मैंने उससे कहा क्यों देख लिया ना क्या था नंदू थूक निगलते हुए कांपती हुई आवाज में बोला अब उस्ताद ट्रक भगाओ यहां से मैंने वैसा ही किया मैंने ट्रक स्टार्ट किया और तुरंत वहां से भगा लिया बहुत देर तक हमारे ट्रक की छट के उपर से जोर जोर से उचलने की आवाजे आ रही थी वो छट के उपर कभी जोर जोर से चीखता तो कभी जोर जोर से उचलता उसकी चीख अजीब और भयानक थी काफी देर तक हमें महसूस होता रहा कि वो ट्रक के उपर ही है मगर फिर ना जाने वो कहां चला गया और फिर एक गाउं के पास जाकर ही मैंने अपना ट्रक रोका और फिर नंदू ने डरते डरते खिडकी से सिर बाहर निकालके छट के उपर देखा छट में अब कोई नहीं था हमारे उपर से वो बला टल चुकी थी उसके बाद हमने शिमला पहुँच कर ही दम लिया मैंने रात में नंदू को सारी बात बताई कि किस तरह उस हैवान ने नंदू का रूप धरा और किस तरह मैं उसके पीछे पीछे जंगल में खुज गया था खेर हम दोनों वहां से सुरक्षित भागाए और ये सबसे एहम बात थी अगर उस रात मेरी नजर उसके पैरों की तरफ नहीं जाती तो मुझे कभी पता नहीं चलता कि वो नंदू नहीं कोई भूत है और ये भी सोच के मेरे रोंग्टे खड़े हो जाते हैं कि आखिर वो हैवान मुझे लेकर कहा जा रहा था अगर मैं वहां पहुँच जाता तो ना जाने वो मेरे साथ क्या करता खेर जो भी हो उस रात मैं बाल-बाल बचा और नंदू भी मगर उस रात की घटना मेरे दिमाग में आज भी ताजा है और उसे याद करके आज भी मेरे रोंग्टे खड़े हो जाते है मेरा नाम रमेश है मुझे सब रामू कहके बुलाते है मैं एक ट्रक ड्रैवर हूँ वैसे तो हर ट्रक ड्रैवर के साथ कोई ना कोई भूतिया घटना घटती ही है क्योंकि वो ट्रक ड्रैवर अकसर रात में जो सफर करते हैं मैं पहले अपने साथी ड्रैवर के साथ घटे सचे डरावने अनुभवों पर यकीन नहीं करता था बलकि मैं तो उन पे हसता था मगर मेरे साथ भी एक ऐसी घटना घटी जिसके बारे में बताते हुए भी मेरे रोंग्टे खड़े हो जाते है ये सन 2005 की बात है गर्मियों के दिन थे एक रात मैं उत्रा खंड के हलदवानी शहर से एक घर का फरनीचर और बाकी समान लोट करके हरीदवार जा रहा था किसी बैंक मेनेजर का ट्रांसफर हुआ था और मेरे ट्रक में उसी के घर का सामान था मैं रात में नौ बजे बाद अपना ट्रक लेकर हलदवानी से हरीदवार के लिए रवाना हुआ हलदवानी से हरीदवार का करीब 225 किलो मीटर का रन था और फिर मुझे वापस भी आना था इसलिए मैं जितना तेज हो सके उतना तेज ट्रक चला रहा था मैनेजर साब अपनी पत्नी और एक छोटी बच्ची को लेकर पहले ही अपनी कार से जा चुके थे रात के बारा बजे तक मैंने काशिपूर क्रॉस कर लिया और उसके बाद का सफर सुनसान था इस रूट मैं रात के वक्त ज्यादा गाडिया नहीं थी इसलिए मैं उस सडक में धीमे धीमे चल रहा था वैसे तो हमेशा मेरे साथ एक क्लीनर रहता था मगर उस दिन से एक दिन पहले उसके घर में किसी की मौत हो गई थी तो वो अपने गाउं चला गया था मेरा ट्रक उस सुनसान हाईवे में दोड रहा था वो एक जंगल वाला इलाका था अगर उस जगह में मेरी गाड़ी में कोई खराबी आ जाए और ट्रक रुख जाए तो मैं अकेला वहां नहीं रुख सकता था वो इलाका इतना डरावना था चारों तरफ अंधेरा था आसपास नहीं कोई बजार थी नहीं कोई गाउं उस सुनसान सडक में चलते हुए मुझे एक मंदिर दिखा मैंने उस मंदिर के आगे माथ हटे का और मेरा डर थोड़ा कम हुआ मैं उस मंदिर से अभी थोड़ी ही दूर आगे पहुँचा था कि सडक के किनारे मुझे एक आदमी ख़ड़ा दिखा वो किसी गाड़ी के इंतजार में लग रहा था वो कोई मुसाफिर था मेरे ट्रक को आता देख कर उसने हाथ दिया मैंने सोचा शायद उसे लिफ्ट चाहिए होगी और अभी इस वक्त उसे कोई दूसरी गाड़ी भी नहीं मिलने वाली इसलिए मैंने अपना ट्रक रोका वो मुसाफिर ट्रक की खिड़की के पास आकर मुझसे बोला भाईजी मुझे हरीदुआर जाना है क्या आप मुझे वहाँ तक लेचलोगे मैंने भी कहा हाँ आजाओ बैठ जाओ वो मुसाफिर ट्रक में चढ़ा मैंने देखा उसके हाथ में एक छोटी सी मटकी थी जिसे लाल कपड़े से ढखा हुआ था उसे देखते ही मैं समझ गया था कि वो अस्थियों वाली मटकी है मुझे पहले पता होता कि उसके हाथ में अस्थिया है तो मैं उसे अपने ट्रक में नहीं बिठाता खेर अब वो बैठ ही गया था तो फिर मैं कर भी क्या सकता था मैंने अपना ट्रक आगे बढ़ाया वो आदमी काफी देर तक चुप-चाब बैठा रहा तो उस चुपपी को तोड़ते हुए मैंने ही उससे पूछ लिया भाई साब ये आपके हाथ में किसकी अस्थिया है मेरे सवाल के जवाब में उसने जो कहा उससे सुनके एक पल के लिए मेरी रूह काप गई उसने कहा ये मेरी अस्थिया है मैं कुछ पल तो हैरान होकर सोचता रहा कि आखिर कौन अपनी अस्थिया लेकर घूम सकता है भूत मेरे दिल ने कहा मैंने ठूक निगलते हुए उस आदमी से कहा भाई साब क्यों मजाग कर रहे हो एक तो रात का वक्त है और आप मुझे डरा रहे हो वो बोला घबराओ नहीं भाईया मैं सच कह रहा हूँ ये अस्थिया मेरी ही है मैंने कहा क्या भाई साब कोई अपनी खुद की अस्थिया कैसे ले सकता है अस्थिया तो मरने के बाद चिता मैं जलने के बाद बनती है और हमारी हस्थियों को कोई आर विसरजिद करता है हमारे परिवार वाले ये रिश्तेदार वो बोला हाँ, सही कहा मैं मर चुका हूँ मेरा अंतिम संस्कार हो चुका है मगर मेरे भाईयों ने मेरी अस्तियों को विसरजित करने के बजाए सड़क के किनारे जाड़ी में फेंक दिया था वो इसे लेकर हरीदवार जाते तो पैसे खर्च होते और उनकी बीवियों को ये अच्छा नहीं लगता इसलिए उन्होंने ऐसा किया ये सब सुनके मैं बोला देखो भाई तुम्हारी कहानी दुखत जरूर है मगर इसे सुनकर मेरी फटी पड़ी है तुम कृपया करके गाड़ी से नीचे उतर जाओ और ऐसा कहते कहते मैंने ट्रक रोक कर उस आदमी की तरफ देखा मगर वो आदमी अब गयब हो चुका था बड़ी ही भयानक बात थी ट्रक को रुके अभी आदा सेकंड भी नहीं हुआ था और वो आदमी गयब हो चुका था मगर वो अस्थियों वाली मटकी अभी भी उसी सीट में रखी हुई थी जहां पर वो बैठा था मैंने कापते हुए हाथों से उस अस्थियों वाली मटकी को उठाया और मैं उसे खिड़की से बाहर फेंकने ही वाला था कि अगले ही पल मेरा मन बदल गया मैंने सोचा कि अगर मैं उन अस्थियों को सड़क के किनारे फेंक दूँगा तो उस बेचारे आदमी की आत्मा को कभी शांती नहीं मिलेगी इसलिए मैंने उस मटकी को उसकी सीट में वापस रखा और उस मटकी की तरफ देख कर कहा माफ करना भाई मैं डर गया था मैं आपकी अस्थियों को गंगा जी में पूरे रीती रिवास के साथ विसरजित करूँगा आपकी आत्मा को शांती जरूर मिलेगी फिर मैंने ट्रक स्टार्ट किया और हरी दुआर के लिए निकल गया ये कहानी सच्ची घटना से प्रेरित है एक राध शिवम अपने आफिस के को वरकर की शादी अटेंड करके वापस घर लोट रहा था वो अपनी कार में अकेला सफर कर रहा था उसके हाथ में एक बियर बाटल थी जिसके घूट वो बीच बीच में मार रहा था रात का एक बज रहा था और जिस सड़क में वो था वो एक सुनसान सड़क थी सड़क के एक तरफ एक बड़ी नदी थी और दूसरी तरफ एक घना जंगल चारों तरफ अंधिरा था बस सड़क शिवम की कार की हेडलैट की रोशनी में साफ नजर आ रही थी और उसी सड़क में दूर एक कार सड़क के किनारे खड़ी थी शिवम की कार उस कार के नजदीक पहुँची तो शिवम ने देखा एक औरत उस कार का बूनट खोलके कुछ तो चेक कर रही थी शिवम की कार को नजदीक आता देखकर वो औरत सडक में आकर शिवम की कार को हाथ देने लगी शिवम ने पहले तो अपनी बियर की बोटल छुपाई और फिर अपनी कार उस औरत के पास जाकर रोकी वो औरत शिवम की कार की खिड़की के पास आई और बोली सर मेरी कार खराब हो गई है क्या आप मुझे आगे तक छोड़ देंगे आगे एक पैट्रॉल पंप है मैं वहाँ से मदद ले लूँगे आप बस मुझे वही पैट्रॉल पंप तक छोड़ दीजे शिवम ने उस औरत की कार को अच्छे से देखा वो एक ब्लैक मरसरीज कार थी जिसके शीशे भी काले थे वो औरत भी अच्छे खासे घर की नज़र आ रही थे उस औरत को लगा कि शिवम उसे लिफ्ट देने में घबरा रहा है तो वो शिवम से बोली ऐसे किसी अंजान जगहे में किसी अजनबी को लिफ्ट देने में शायद आप घबरा रहे हैं अगर आपके फोन में नेटवर्क हैं तो प्लीज तो मेरे लिए एक फोन ही कर दीजिए एक्चुली मेरे फोन में नेटवर्क नहीं है वरना मैं खुद ही मदद के लिए किसी को बुला लेती शिवम को मालूम था कि जंगल के उस इलाके में नेटवर्क नहीं मिलते इसलिए उसने उस औरत से कहा हरे नहीं, आप आजाएए, बैठिए वो औरत शिवम की बगल वाली सीट में आकर बैठ गई उसने शिवम से कहा, हाई, मेरा नाम मोनिका है शिवम ने कार आगे बढ़ाते हुए कहा, हेलो, मेरा नाम शिवम है वैसे आप इस वक्त कहां से आ रही हैं मोनिका ने बताया कि वो माधोपूर से आ रही है और आगे किशन गंज को जा रही थी कि रास्ते में उसकी गाड़ी खराब हो गई फिर मोनिका ने शिवम से पूछा वैसे आप इतनी रात को कहां से आ रही हैं शिवम ने कहा, दोस्त की शादी से तभी शिवम ने सामने से एक पुलीस की कार को बड़ी ही तेजी से आते हुए देखा फिर वो कार शिवम की विपरीत दिशा में चली गई और उसी कार के पीछे एक एम्बिलेंस भी थी जो बड़ी ही तेजी से पुलीस की कार के पीछे पीछे चली गई वो औरत बोली लगता है कहीं कोई एक्सिडेंट हुआ है इस सड़क में एक्सिडेंट होते रहते है शीवम ने कहा नहीं इतने भी एक्सिडेंट नहीं होते मैं रोज इसी सड़क से आता जाता हूँ मेरे ख्याल से पिछले एक साल से अब तक तो यहां कोई एक्सिडेंट नहीं हुआ जिसमें अबुलेंस या पुलीस की जुरत पड़े अब हाँ एक साल पहले जरूर एक एक्सिडेंट हुआ था उसमें सवार एक और और उसकी बेटी उसमें मारे गए थे बहुत बुरा एक्सिडेंट था वो औरत बोली हाँ एक साल हो गया है उस एक्सिडेंट को आज ही के दिन मारे गए थे दोनों मा बेटी शिवम ने हैरानी से उस औरत की तरफ देखा वो औरत शिवम की तरफ देखकर मुस्कुराई फिर उसने सामने मिरर की तरफ देखा शिवम ने भी मिरर में देखा और जो देखा वो देखकर उसकी आँखें डर के मारे फटी की फटी रह गई उसने मिरर में पीछे बैठी एक छोटी बच्ची को देखा जिसका चहरा कुचला हुआ था और उसकी फ्रॉग खून से लटपत थी फिर शिवम ने वापस अपने बगल में बैठी हुई सौरत की तरफ देखा उस सौरत का चहरा भी बुरी तरह से कुचला हुआ था बस तभी शिवम की आँखों के सामने एक साल पहले की घटना चलने लगी एक साल पहले आज ही के दिन शिवम एक पार्टी से आ रहा था उसने बहुत शराब पी रखी थी जब वो इसी सडक से गुजर रहा था तभी उसे सामने सडक में एक औरत अपनी बेटी के साथ खड़ी दिखाय दी वो औरत मदद के लिए शिवम को हाथ दे रही थी उसके बाद शिवम शराब के नशे में लड़ खड़ाते हुए अपनी कार से नीचे उत्रा और उन दोनों मा बेटियों के पास गया वो दोनों मा बेटी सडक में बुरी तरह से तड़प रही थी शिवम किसी पुलीस केस में नहीं फसना चाहता था एक तोस ने शराब पी रखी थी उपर से उसकी कार से ये एक्सिडेंट हुआ था वो कोई जमेला नहीं चाहता था इसलिए वो वापस अपनी कार में बेठा और उन दोनों को मरने के लिए सडक में छोड़ कर वहां से चला गया ये सारे द्रिश्य शिवम की आखों के सामने चल रहे थे बस तभी शिवम की कार का संतुलन बिगड़ा और वो सलक में रपटते हुए सलक के किनारे एक बड़े पत्थर से टकराई और फिर उसकी कार हवा में कई पल्टियां खाकर दूर जा गिरी और गिरते ही उसमें बहुत सोर का ब्लास्ट हुआ और शिवम ओन दा स्पॉट ही मर गया थोड़ी देर बाद शिवम की कार के पास एक पुलीस कार और एक एम्बुलेंस आकर रुकी पुलीस वाला कार से नीचे उतर कर शिवम की जलती गाड़ी के पास गया तब तक गाड़ी बुरी तरह से जल रही थी पुलीस वाले ने दूसरे ओफिसर से कहा अजीब बात है फोन में तो वो औरत बोली थी कि एक्सिडेंट हुआ है लेकिन हमने पूरा जंगल चान मारा हमें कहीं कोई एक्सिडेंट हुआ नहीं मिला और ये एक्सिडेंट भी अभी अभी हुआ है अभी कुछ देर पहले जब हम यहां से गुजरे थे ये कार हमारे सामने से आ रही थी ड्रंक एंड ड्राइव का मामला लगता है छड़ो फायर ब्रिगेट को कॉल करो वहीं कुछ तूरी पर वो ओरत और उसकी बेटी की आत्मा खड़ी शिवम को अपनी कार के साथ जलता हुआ देख रही थी उसके बाद वो दोनों चलते हुए वहां से दूर चली गई और हवा में गायब हो गई दोस्तों अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो उसको लाइक ज़रूर करें चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें मेरी चैनल में इसी तरह की कई और दिल्चस्प कहानिया हैं उन्हें भी ज़रूर सुने मुझे और इस कहानी को यहां तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद